नमस्ते। हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने हिंदी की क्लास में क वर्ग सीखा, क वर्ग के बाद में च वर्ग सीखा, च के बाद में हमने सीखा ट वर्ग, और उसके बाद में सीखा त वर्ग, और उसके बाद में हमने प वर्ग सीखा। प वर्ग के पांचों व्यंजन प फ ब भ म, उसके बाद में आता है य र ल। हमने वो तीनों सीखे, जिसे हम बोलेंगे य की लाइन। य की लाइन में जैसे कि मैंने लास्ट क्लास में बोला है, चार व्यंजन है। वो चारों व्यंजन उसे हम अंतस्थ व्यंजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अंतस्थ व्यंजन। य, र, ल, व, ये चार व्यंजन अंतस्थ व्यंजन है। य की लाइन में चार व्यंजन है। तो आज हम व्यंजन व सीखने वाले हैं। तो चलो सीखते हैं व्यंजन व।
व से होता वृक्ष बड़ा, जाने कब से यहाँ खड़ा। यह है वन हरा हरा, वृक्षों से भरा भरा। देखो वर्षा आई है, कितना पानी लाई है। व से वर्षा इतनी बरसी, व से वस्त्र भिगो के गई। व से वंश विद्यालय गया, खूब पढ़कर वकील बन गया। व से वर ने वीणा बजाई और व से वधू को सुनाई। व से विजेता मैं बन गया, व से प्यारा वतन हमारा, व से प्यारा वतन हमारा।
चलो व्यंजन व से शुरू होने वाले शब्दों का पुनरावर्तन करते हैं। व से वृक्ष, व से वन, व से वर्षा, व से वस्त्र, व से वंश, वंश लड़के का नाम है, व से वीणा, व से वर, व से वधू, व से विद्यालय, व से वकील, व से वायु, और होता है वजन, और व से वचन भी होता है। वचन मतलब प्रॉमिस। व से विजेता और व से वतन होता है। Now it's time to practice writing Vyanjan Va. So let's write. In my skill book, we will practice writing Vyanjan Va. On page number 8585, we will write Vyanjan Va. For that, we have to write the date in the left side corner, and that is today's date 22.9.20. To write Vyanjan Va, first we have to start writing from first line. पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन।
और एक बार, पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन, दूसरी लाइन से थोड़ा सा ऊपर से शुरू करके हमको इंग्लिश में जो आप स्मॉल सी लिखते हो वो लिखना है। And again you have to touch the standing line, सीधी लाइन को टच करना है, परंतु ये बीच वाली रेखा को नहीं छूना है। वापस एक बार लिखेंगे, पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन, दूसरी लाइन के थोड़े से ऊपर से शुरू करके हमको सी बनाना है, एक आधा गोला बनाना है जो कि ये सीधी रेखा को टच करेगा, परंतु दूसरी रेखा को टच नहीं करेगा। और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन, व्यंजन व। एक बार ये दोनों लाइन में ट्रेसिंग की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए, फिर आपको यहाँ अपने आप लिखना है। पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन, दूसरी लाइन के थोड़ा सा ऊपर से शुरू करके एक आधा गोला बनाना है जो कि सीधी लाइन को टच करेगा, परंतु ये दूसरी लाइन को टच नहीं करेगा। Sleeping line on the first line. व्यंजन व। एक बार व्यंजन व लिखने की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए, उसके बाद में हम व्यंजन ल और व्यंजन व लिखने की राइटिंग प्रैक्टिस हिंदी की नोटबुक में करेंगे। जैसे कि आपको मालूम है, हमको लेफ्ट साइड कॉर्नर में पहले आज का डेट लिखना है twenty two dot nine dot twenty. फिर ये दोनों लाइन में व्यंजन ल लिखने की प्रैक्टिस करनी है। लिखने के टाइम पे अच्छे से लिखना है, करेक्ट फॉर्मेशन में लिखना है और उससे शुरू होने वाले शब्द बोलने हैं। उसके बाद में दो बार ल की प्रैक्टिस होने के बाद में दो बार व्यंजन व लिखेंगे। व्यंजन व लिखने के समय पर भी आपको यही ध्यान रखना है कि ये दोनों लाइन में व्यंजन व लिखना है, करेक्ट फॉर्मेशन में लिखना है और उससे शुरू होने वाले शब्द बोलते जाने हैं। जैसे कि व से वजन, व से वर्षा, वैसे हर एक व्यंजन के बाद में एक शब्द बोलना है। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन व, उससे शुरू होने वाले शब्द, व्यंजन व लिखते कैसे हैं और व्यंजन ल एंड व्यंजन व दोनों साथ में कैसे लिखते हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।